स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science and technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो फ्यूचर फ्राइडे में। आज हम लोग बात करेंगे mess of late stage capitalism part two, यानी कि पहले पार्ट में हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि क्या गड़बड़ हो गया है, यहाँ पे बात करते हैं क्या कर सकते हैं इसका। तो सबसे पहले समझिए होप क्या है। यहाँ पे मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ, कैपिटलिज्म ऑलमोस्ट डेमोक्रेसी जैसा, जैसे डेमोक्रेसी का एक बहुत अच्छा लाइन है विंस्टन चर्चिल के द्वारा कहा गया है, no one pretends that democracy is perfect और ऑल वाइज। ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि सिर्फ डिक्टेटरशिप जो है बाहर सब चीज़ अच्छा दिखाता है, यानी कि अगर आप मूर्ख हैं तो आप चाइना का भी जो एडवर्टीजमेंट हो रहा है उसको देख के बोले अरे चाइना में तो सब चीज़ बढ़िया है, सब चीज़, आपका दिमाग में रेड बट बुद्धि है नहीं, क्योंकि अगर कभी भी ऐसा हो रहा है कि सब अच्छा आ रहा है, जैसे कि सोवियत यूनियन में सब अच्छा आ रहा था, नॉर्थ कोरिया में सब अच्छा आ रहा था, जब भी ऐसा होता है वो डूबने वाले होते हैं, आपको निकलना होता है उसी टाइम पे। तो यही समझिए कि इनका जो सेइंग था उसमें बहुत बहुत वजन था कि और कोई प्रिटेंड नहीं करता डेमोक्रेसी अच्छा है, ठीक है, जहां भी जिस भी देश में डेमोक्रेसी है वहां लड़ाई झगड़ा होता है, ये कुदरती है। Indeed, it has been said that democracy is the worst form of government except all those other forms that we have been tried time to time. मतलब हम लोगों ने बहुत चीज़ ट्राई किया, राजा महाराजा ट्राई किया, कम्युनिज्म ट्राई किया, हुलुलुलु ट्राई किया, झिंगालाला ट्राई किया, सब में आउटपुट यही आया कि वो सब इससे भी ज़्यादा खराब है। कैपिटलिज्म में भी वही बात होता है कि क्या कैपिटलिज्म एक सिस्टम है जो मतलब अगर उसको नहीं अच्छा से मेंटेन किया जाए तो आउट ऑफ हैंड ऑब्वियसली, तो रहा बात बाकी सब तो उससे बढ़िया नहीं जी। ये हम लोग कर ये ये रियल लाइफ है सर, रियल लाइफ है। रोज आईएसएस का बहुत सारा वीडियो रहता है जो आईएसएस चांद के ऊपर से, ये चांद बोल रहा हूँ, ये धरती के ऊपर जब चक्कर काटता है तो उसमें आप चेक कर सकते हैं, आपको ये दिख जाएगा, ये है साउथ कोरिया, ये है नॉर्थ कोरिया। उससे ज़्यादा आपको डिटेल जानने की जरूरत नहीं है, हम लोग ट्राई कर चुके हैं, बहुत सारे मेथडोलॉजी ट्राई किए गए, सब में घूम फिर के यही आया, कैपिटलिज्म धीरे धीरे आगे बढ़ ही जाता है। और चाइना चाइना नहीं, चाइना पहली बात वो डबल ट्रिक खेल रहा है कि पहले उन्होंने कैपिटलिज्म को मतलब एक बिजनेस डोमेन बना के उसको खोल दिया है, कैपिटलिज्म से ग्रोथ होना है, लेकिन अब दिक्कत ये आता है कि गवर्नमेंट का कंट्रोल कमजोर हो गया, क्योंकि कैपिटलिज्म होता है, लोगों के पास पैसा आता है, पैसा से अथॉरिटी आती है, जब वो कंट्रोल कम, कम होना है तो अब वो प्रॉस्पेरिटी मेजर्स लगाने वाले हैं, अराउंड पाँच से छः साल का प्लान है, उसके बाद लागू किया जाएगा। जहाँ ये होने लगेगा सब लोग चाइना से भागने लगेंगे। और बाय the way America में सबसे ज़्यादा प्रॉपर्टी चाइनीज़ लोग खरीद के बैठे हुए हैं जो चाइना में रहते हैं। न्यूयॉर्क में आधा से ज़्यादा अपार्टमेंट चाइनीज़ लोग खरीद के बैठे हुए हैं, समझिए, सब लोग भाग वही, वही समझिए। और ये सब मीम चाइनीज़ लोग बताते हैं, बाहर के लोग नहीं, चाइनीज़ लोग बताते हैं कि सब यहाँ चाइना बहुत बढ़िया है, बस सब लोग बाहर निकलने का रास्ता बनाए रखे रहते हैं। तो वही समझिए, कैपिटलिज्म में भी वही बात होता है कि ये बढ़िया नहीं है, एकदम क्लियर करना है, लेकिन हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, और खासतौर पे वो ऑप्शन नहीं है जो ट्राई कर चुके हैं। ये बहुत ज़्यादा लोग आजकल ये बोलने लगते हैं ना कि वो जैसे कि नॉर्थ कोरिया कम्युनिज्म नहीं है, कम्युनिस्ट यूएसएसआर कम्युनिस्ट नहीं है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। हम लोग ट्राई कर लिए, आउटपुट यही है कि कैपिटलिज्म अगर उसको मेंटेन करते हैं वो बहुत अच्छा है, नहीं मेंटेन करते तो बुरा हो जाता है, लेकिन तब भी वो बाकी सबसे ऊपर रहता है, और खासतौर पे लॉन्ग टर्म में।
तो ये एकदम क्लियर कर देना चाहिए। तो इसको मेंटेन कैसे करेंगे? यहाँ पे वही लॉजिक आता है जो डेमोक्रेसी को संभाल के रखता है, जिसे हम लोग कहते हैं चेक्स एंड बैलेंसेस। यानी कि अगर आप गवर्नमेंट को लेते हो, गवर्नमेंट में इस तरह के तीन ब्रांच हो सकते हैं, जैसे कि आपका एग्जीक्यूटिव ब्रांच हो गया, जुडिशियल ब्रांच हो गया, लेजिस्लेटिव ब्रांच हो गया। यानी रूल कोई बना रहा है, इंप्लीमेंट कोई और कर रहा है और मेंटेन कोई और कर रहा है। किसी एक के पास पूरा पावर नहीं है कि हम जो कहे वो हो गया। ऐसा क्यों? इसी को चेक्स एंड बैलेंस कहते हैं कि कोई अगर गलत इंटेंट से, जैसे मान लीजिए जुडिशियल यानी कि डिपार्टमेंट जो लोग हैं वो थोड़ा कंसाइल करने लगते हैं, मतलब आपने पाँच से छः, पाँच सौ से छः सौ लोग सुप्रीम कोर्ट जस्टिस हैं, वो लोग अगर कुछ करना चाहते हैं, थोड़ा ज़रूरत से ज़्यादा हो जाते हैं, तो ये दोनों ब्रेक लगा सकते हैं। हमेशा लॉजिक वही रहता है कि अगर एक पार्टी बहुत ज़्यादा बहता है दूसरे लोग ब्रेक है। तीन पार्टी होने पे यह रहता है कि कभी भी तीनों का कोलैबोरेशन ठीक से नहीं हो पाता। तो आइडिया ये है, चेक्स एंड बैलेंस, ये शब्द आप लोग बार बार सुनेंगे, ये हर ढंग के देश की डेमोक्रेसी में, ढंग के कैपिटलिज्म में ये होना चाहिए। चेक्स एंड बैलेंस नहीं है तो आप लटक जाएंगे। कहने को आप कहेंगे कि रशिया कैपिटलिस्ट है, लेकिन वहाँ पे सिर्फ ऑलिगार्क पैसा कमा रहे हैं और बाकी सबका हालत इतना ज़्यादा खराब है कि आप क्यों सोच रहे हो कि इंडिया में रशियन लड़की से इतनी आ जा रही है। ठंडे दिमाग से सोचो। और रहा बात, आखिरी बार आपने कब सुना था एक रशियन बिलियनर जो ऑलिगार्क नहीं है या ऑयल और माइनिंग इंडस्ट्री से कनेक्टेड नहीं है? मैं आपको छोटे-छोटे देश बताऊंगा, उसका आप पाँच छह कंपनी का नाम सुने होंगे, जानते होंगे या यूज भी किए होंगे प्रोडक्ट। रशिया को बोलूंगा ऑयल गैस छोड़ के आपको लिटरली खोजना पड़ेगा कि अच्छा एक्चुअली ये एक चीज उन्होंने बनाया, क्यों वो चांद तक गए थे, क्यों? वो समझना बहुत जरूरी है। चेक्स एंड बैलेंस होना जरूरी है। इसीलिए डिक्टेटर जब आते हैं ये चेक्स एंड बैलेंस टूट जाता है। तो डे वन में शुरू शुरू में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन ये चेक्स एंड बैलेंस का असर लंबे समय में दिखता है। तब हो जाता है कि अच्छा मार लोग इधर से हुलू लुलू करते बोल रहे हैं चाइना का आधा से आधा सब लोग सब लोग अमेरिका भागेंगे, जितने सीसीपी वाले हैं जहां वो ऑस्टेरिटी मेजर से असर होने लगा टोक्यो ड्रिफ्ट मार जाएंगे अमेरिका की तरफ। यही बोल रहे हैं ना कि चाइना वाले लोग यही मीम करते हैं कि सर आपको लगता है कम्युनिज्म अच्छा है तो जाइए ना नॉर्थ कोरिया जाइए, तब ना हम आपका बात मानेंगे, और नॉर्थ कोरिया तो आपका पार्टनर है, जाइए सही में जाइए। तो लॉजिक वही होता है, चेक्स एंड बैलेंस बहुत ज़रूरी है। तो चेक्स एंड बैलेंस के लिए जैसे रिलीजन में भी होता है कि रिलीजन में किसी एक को एकदम ऊपर नहीं ले जाना होता है कि वो है तो वही है, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। उसमें भी बैलेंस होना चाहिए, चाहे वो मंदिर हो चाहे वो पोप हो, बैलेंस होना चाहिए। अगर ये चेक्स एंड बैलेंस नहीं है आप लटकने वाले हो, फर्क नहीं पड़ता कि कुछ भी हो। और वही समझिए, ये हमारे बेस्ट इंटरेस्ट में है कि इसे फिक्स करें। आपको कैपिटलिज्म से प्रॉब्लम है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कैपिटलिज्म को तोड़ने की जगह पे उसे ठीक करने पे ध्यान दें। क्योंकि बोल रहे हैं हम लोग ट्राई कर चुके हैं, सब चीज़ ट्राई कर चुके हैं, घूम फिर के यही आता कि यही बेस्ट है, तो इसको मेंटेन करना। जैसे होता है ना कि आपका कोई अगर औजार है उसमें जंग लग गया तो जंग हटाया जाता है, औजार नहीं फेंका जाता, वही वाली बात है। तो होप है कैपिटलिज्म में, एकदम क्लियर कर रहा उसमें होप है, और इतिहास गवाह है, जिसको बोलते हैं ना इतिहास गवाह है, वो है। वॉल था जर्मनी में एक ठो लेफ्ट एंड राइट वाला, देख के बहुत चीज़ सीखने को मिल जाता है।
तो अब बात करते हैं इसमें गवर्नमेंट का क्या रोल है। तो गवर्नमेंट समझिए वो लुब्रिकेशन है जो ये सारा चीज़ को चलाता है। अगर गवर्नमेंट अच्छी और स्ट्रांग है और हेल्दी नहीं है, कैपिटलिज्म हो के भी आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। एग्जाम्पल पाकिस्तान, एग्जाम्पल श्रीलंका। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर गवर्नमेंट ठीक से काम नहीं कर रही है, बाकी सारा चीज़ ग्रो नहीं कर पाएगा, ये बहुत ज़रूरी है। और गवर्नमेंट का सबसे बड़ा काम होता है जो लॉन्ग टर्म में, मैं क्लियर कर देना चाहूँ, बहुत सारा पॉलिसीज ही होता है ना, शॉर्ट टर्म में सेंस नहीं बनता कि इसके पीछे क्यों मेहनत कर रहे हैं, लेकिन वो लॉन्ग टर्म गेम होता है। जैसे इस मामले में इंडिया बहुत अच्छा गेम खेला है कि हमारे बहुत पहले, मतलब बात कर रहे हैं कि नाइनटीन फिफ्टीज़ की बात हो रही है, बहुत पहले, मतलब इंडिया जस्ट आज़ाद हुआ है उसी टाइम में बहुत अच्छे अच्छी चीज़ का फाउंडेशन रखा गया था। जैसे कि इंडिया रेलवे में पैसा पानी की तरह बहाया, तब जाके आज हम लोग इतने बड़े हैं। अभी भी देखिए हम लोग वही कर रहे हैं, पैसा पानी की तरह बहा रहे हैं आपका डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर में। वो आज के लिए नहीं है, वो पचास साल आगे के लिए है। तो लॉजिक वही समझिए, बहुत बार गवर्नमेंट ऐसे इंडिया बहुत पहले अंडर सी फाइबर केबल पे कूद गया था, बहुत लोग इसका क्या फायदा है, क्या, पूरा आईटी सेक्टर उसी के चलते बना। तो समझना बहुत जरूरी है, गवर्नमेंट को कई बार यही सबको मैनेज करना रहता है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट काम गवर्नमेंट का कि ये अगर गवर्नमेंट नहीं करती है, कैपिटलिज्म खा जाएंगे उसको, वो वही समझिए, restriction of anti competitive tools and behaviour. यानी कि अगर कोई चीज़ एंटी कंपिटिटिव हो रहा है, गवर्नमेंट को डिस्क ब्रेक लगाना है, गवर्नमेंट ही कर सकती है, कोई और नहीं कर पाएगा। पब्लिक के हाथ से ये बहुत जल्दी निकल जाता है, इसीलिए गवर्नमेंट को इस पर हाथ लेना पड़ता है कि ना जी ना, ओ ना जी ना। तो जैसे सबसे सिंपल एग्जांपल होता है डंपिंग, ये चाइना बहुत किया। जैसे कि अगर चाइना को इंडिया से दुश्मनी करना है तो वो ऐसा नहीं करेगा कि हम इंडिया की ले लेंगे, वो क्या बोले ना, एक सर आपके यहाँ स्टील कितने में बनता है, जैसे मान लीजिए स्टील का आता है हज़ार रुपये टन, कुछ भी मान लो आप, ठीक है, और उनको बनाने में अगर आठ सौ रुपया टन मिल रहा है, वो एक काम करेंगे पाँच सौ रुपया टन में आपको बेचने लग जाएंगे, बोलेंगे तो उनका नुकसान होगा। हाँ होगा, गवर्नमेंट नुकसान उठा लेगी, लेकिन ये होता है इसे डंपिंग कहते हैं। अगर उनका गवर्नमेंट मतलब अच्छा खासा ट्रेजरी को रिस्क कर देता है कि ट्रेजरी में मान लीजिए हम इतना रकम सिर्फ यही कर देते हैं कि इंडिया का सारा बिजनेस डूब जाए, वो फ्लड कर देंगे मार्केट को सस्ते स्टील से, और आप कंपीट कहाँ से करोगे, कहाँ से आप कंपीट करोगे? आपको बनाने में ही अगर आठ सौ लग रहा है, आठ सौ पे आप बेच नहीं सकते, आपको कम से कम एक हज़ार तो करना पड़ेगा, तभी ना उसका पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट हुआ रिकवर होगा। तो वो मेकिंग प्राइस से नीचे उतार के डंप कर सकते हैं, और डंप जब होता है, डंप बड़ी कंपनी कर पाती है, छोटे कंपनीज को मार डाला जाता है। ये बहुत पावरफुल टूल है, मतलब आपको कुछ साल का जिगर होना चाहिए। जैसे कि एयरलाइंस में बहुत पहले लोग ट्राई करते थे, अब तो लॉ लग गया कि वो नहीं कर सकते, कि जैसे बोइंग हो जाए, एयरबस हो जाए, ये लोग इतने बड़े हैं ना कि जो पैसेंजर जेट्स हो गए, छोटे जेट्स हो गए, वहाँ पे ये लोग लॉस में प्लेन बना के लॉस में बेच दे रहे थे। ऐसा क्यों कर रहे? ताकि छोटा छोटा कंपनी भी ना बचे। लेकिन बाद में गवर्नमेंट मिसाइल मार दिया कि भैया वो आप डंपिंग कर रहे हो, डंपिंग नॉट अलाउड. ये सब करना, क्योंकि बोले पब्लिक के पास ऑप्शन कहाँ से आएगा कि जैसे कोई कंपनी बड़ी हो गई, आप बोलते हो कि अच्छा हम नई कंपनी बनाते हैं, आप बनाते हो, एक दो कस्टमर आ जाते हैं, बड़ी कंपनी बोलेगी अरे बेटा ये तो कल को कंपटीटर बन सकता है, काम करो ये कितने में बना रहा है प्रोडक्ट, कोई भी प्रोडक्ट आप बाहर से गेस कर सकते हो कितना लग रहा है उसको बनाने में। जैसे प्लेन के केस में बहुत आसानी से गेस हो जाता है क्योंकि सारा पार्ट्स आप खरीदते हो, बड़ी बड़ी प्लेन्स भी वही करती है, ऐसा नहीं है कि बोइंग सब चीज़ बनाता है, बोइंग खरीदता है पार्ट्स, चाहे वो जेट इंजन हो, एवियोनिक्स हो, रेडियोज हो, एंटीनाज हो, सब चीज़ खरीदा जाता है। तो वैसे आप एक हिसाब लगा सकते हो कि सर इसको, और रावत गवर्नमेंट के टैक्स में आपको दिखाना पड़ता है कितना लग रहा है, तो आराम से आपको पता चल जाता है कि सर एटलीस्ट मान लो फाइव मिलियन तो लगेगा ही बनाने में, फाइव मिलियन कॉस्ट है, तो ऑब्वियसली आप फाइव मिलियन में नहीं बेचोगे, आपको प्रॉफिट दिखाना है तो आप सिक्स में बेचोगे। तो वहीं पे छोटी कंपनी छोटा छोटा चीज़ बना रही थी, तो एक काम वही चीज़ हम बनाते हैं लेकिन हम उसे एट लॉस बेच देंगे। एट लॉस में डंपिंग करके आप उड़ा सकते हो कंपटीटर को, और इसके खिलाफ पब्लिक कुछ नहीं कर सकता। इसीलिए डंपिंग पे मिसाइल मारना बहुत जरूरी होता है। दूसरा प्राइस फिक्सिंग, ये बहुत कड़वा बात हो जाता है जहाँ पे कंपटीटर्स होने के बावजूद भी वो लोग बोलते हैं ना एक काम करते हैं ना आप और हम फिक्स कर लेते हैं। तो आराम से ऐसा होगा ना कि जैसे मान लीजिए दो बड़ी सीमेंट कंपनी है इंडिया में, एक बोलती है कि यार तुमसे लड़ने में हमारा बहुत खर्चा हो रहा है, हमें भी मेहनत करना पड़ा, तुम्हें भी मेहनत करना, एक काम करते हैं ना थोड़ा सा मिल बांट के खाते हैं, तुम ये एरिया संभालो, हम ये एरिया संभालते हैं, तुम्हारा दाम इतना होना चाहिए, हमारा दाम इतना होना चाहिए, और दाम तुरंत ना दिखे क्या करेंगे बैगेज बदल देंगे। जैसे मान लीजिए एक का साठ किलो का बैग आने लगे, एक का पचास किलो कर देंगे, या ऐसे मतलब बता रहे ट्रिक करके ताकि तुरंत ना दिख जाए कि और भैया दोनों का एग्जैक्टली सेम दाम है, थोड़ा सा करके। जैसे मान लीजिए आप जिस स्टेट में वहाँ पे टैक्स ज़्यादा पड़ता है तो आप वहाँ दाम थोड़ा सा कम रखोगे ताकि पब्लिक को दाम सेम पड़े। लेकिन अगर आपने ये कर दिया जिसे कहते हैं प्राइस फिक्सिंग, तब दिक्कत ये हो जाएगा कि ना तो आप इंप्रूव कर रहे हैं ना वो इंप्रूव कर रहा है, और कोई और कंपटीटर आ नहीं पाएगा क्योंकि आप दोनों मिलकर उसकी वाट लगाओगे। तो प्राइस फिक्सिंग को भी रोकना होता है कि किसी भी आ, मतलब सेम होना नहीं चाहिए बाय लॉ ऑफ, मतलब कैसे इकोनॉमिक्स पे चला रहे हो कि दो फैक्ट्री से आउटपुट आ रहा है एग्जैक्टली सेम आ रहा है, वो होना ही नहीं चाहिए। लेकिन प्राइस फिक्सिंग की जाती है कि कंपटीशन कम रख सके और थर्ड पार्टी का एंट्री लॉक कर दिया जाए। फिर ये अब्जॉर्प्शन ऑफ कंपटीटर, ये अभी रिसेंटली जैसे कि ये माइक्रोसॉफ्ट के केस में था कि ये सीधे नेटस्केप पे मिसाइल मार डाले थे कि Internet Explorer as a independent software होने की जगह पे उसे डायरेक्ट बेच रहे थे और नेटस्केप को हटाने का पूरा कोशिश, हारे हैं केस बाय the way. और जब इसका क्या बात करें, मेटा के बारे में क्या बात करें, सीधे इंस्टाग्राम ही खरीद लिए। तो ये सब कहते हैं एब्जॉर्प्शन ऑफ कंपटीशन, यानी कि अच्छा ये कंपनी आगे आ रही है, हम इसे फ्लड करके खरीद लेते हैं। अब बोलेंगे उसमें उसमें गवर्नमेंट को आने का क्या जरूरत है। बात है कि अगर आप स्टॉक मार्केट में आ जाते हो तो आप बहुत कंट्रोल खो देते हो, आप ओनर होने के बाद भी कंट्रोल खो सकते हो अपनी कंपनी का। और उस केस में जैसे कि आर्म्स जो है, आर्म होल्डिंग नहीं बेचना चाहता है अपने आप को, ठीक है मान लीजिए, लेकिन उसके स्टॉक होल्डर्स प्रॉफिट के लिए, अच्छा ये जैसे मान लीजिए एनवीडिया बोलता है कि आ, हम तुमको दस बिलियन में खरीदेंगे और सारे स्टॉक होल्डर पैसा बेचो, कंपनी बेचो, वो रोक नहीं पाएंगे क्योंकि बाय लॉ उनको रिक्वायरमेंट है कि स्टॉक अगर वो अपना बाय लॉस जिसे कहते हैं उसमें लिखे नहीं है कि कंपनी सबसे ऊपर आता है ना कि प्रॉफिट, तो जनरली प्रॉफिट लिखा जाता है, तो लटक जाएंगे कि भैया अरे हमें तो बेचना पड़ेगा। उस केस में गवर्नमेंट ही रोक पाएगा कि सर नहीं आपको बेचना है, जो कि यूके कर दिया कि सर ये हमारा एक तो ढंग का technology कंपनी है, उसे क्यों बेचे आर्म्स होल्डिंग को। तो लॉजिक वही एब्जॉर्प्शन ऑफ कंपटीटर्स ये नहीं अलाउ किया जाता क्योंकि इससे कोई नया कंपनी बनेगा ही नहीं। सब कंपनी आएगी और सब कंपनी लॉस पे चलाएगी सिर्फ इस बात पे कि कल को कोई बड़ी कंपनी हमें एब्जॉर्ब कर ले, ऐसा कॉमन होने लगा है। तो यही सब काम को रोकने के लिए जैसे यूएस में है डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस का एक डिपार्टमेंट है, सब डिपार्टमेंट और डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस उसके अंदर एक डिपार्टमेंट है। हमारे केस में ये है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। ये सबका काम होता है, ये सबको ध्यान रखना, क्योंकि अगर ये नहीं कर पा रहे अपना काम छोड़े, आप और हम मरे जाएंगे। यही बोल रहे हैं, कैपिटलिज्म का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट यही होता है, कैपिटलिज्म बिना इस तरह के फेयर गेम के नहीं चल सकता। ये ऐसा समझिए क्रिकेट में आप घोटाला कर रहे हो, मतलब कि आपको कोई आउट भी कर रहा है, बोला नहीं हम आउट नहीं है, हम आउट है ही नहीं सर। अरे सर आपका क्रिकेट विकेट उड़ गया है, उसे क्या लेना है, हम आउट नहीं, हम यही खेलेंगे। तो ये वही वाली बात होती है, ये बहुत ज़रूरी है। गवर्नमेंट का यही रोल है, गवर्नमेंट ही कर सकती, कोई और नहीं कर सकता। वही है जो मेगा कॉर्पोरेशन को बनने से पहले रोक सकते हैं कि नहीं जी नहीं, जो अभी हो जाता अगर एनवीडिया आर्म्स को ले लेता तो बहुत बड़ा हो जाता। तो ब्रेक लगाने का काम गवर्नमेंट का होता है, ये बहुत ज़रूरी है, हर देश में होता है। अब ये फ्रांस का है, हम नाम नहीं पढ़ने वाले। अब यहाँ बात करते हैं कि एक थोड़ा सा होप होता है। मान लीजिए कि अगर गवर्नमेंट अच्छा चल रहा है तो क्या आपके पास कोई ऑप्शन है? काफ़ी बार लोग मतलब लाइव स्ट्रीम में हमसे पूछते हैं कि ये सर इतना तो कंपटीशन हो गया, तो क्या हम एक कंपनी खोल सकते हैं, कर सकते हैं? यहाँ पे एक फ़ायदा आता है आपके लिए, Bureaucracy. दुनिया में सबसे डरावना चीज़ क्या है? Bureaucracy. ये किसी को भी उड़ा सकता है, इंक्लूडिंग गॉड्स। ये आ गया तो वो किसी को भी मार डालेगा। मैं बोलता हूँ ग्लोबल वार्मिंग में प्रॉब्लम नहीं है, Bureaucracy से प्रॉब्लम है। ग्लोबल वार्मिंग तो पाँच मिनट में सॉल्व हो जाएगा, Bureaucracy में ही हम लोग गोल गोल घूमते रह जाएंगे। तो वही समझ, जब कंपनी बड़ी हो जाती है ना तो उसमें दिक्कत ये होता है कि वो एजिलिटी खो देती है। यानी कि अगर जैसे मान लीजिए एक कंपनी है, जैसे आप रेड सिनेमा को लेते हो, उसमें कितने लोग हैं? पचास लोग से सौ लोग हैं, ठीक है। वहीं आप बड़ा कंपनी लेते हो, जैसे नाइकॉन लेते हो, नाइकॉन में पाँच हज़ार लोग हैं। तो कौन कंपनी तुरंत डिसीजन लेके तुरंत इंप्लीमेंट करके प्रोडक्ट बाहर निकाल सकती है? ऑब्वियसली जो छोटी है। तो वही समझिए कि जब आप बड़ा करते हो कोई कंपनी, चाहे वो टाटा हो, महिंद्रा हो, कुछ भी लेते हो, ये सब बड़ा करते हैं, आराम से एक छोटी कंपनी आके फटाफट काम करके आगे निकल जाएगी और ये लोग मुँह ताकते रह जाएंगे। ये होता है रियल लाइफ में। इसको वही समझिए, कॉर्पोरेट Bureaucracy अगर जब बढ़ जाती है कि मीटिंग के अंदर मीटिंग, उसके अंदर मीटिंग आप करने लगते हो, तो काम कम होता है, ओवरहेड जिसे कहते हैं टेक्निकल टर्म में, वो बढ़ जाता है, तो एजिलिटी खत्म होता है। तो इसका फायदा क्या होता है? ये तो हो गया कि बड़े लोगों का नुकसान हो रहा है, जैसे बोइंग का नुकसान हो रहा है कि कोई बोइंग का इंजीनियर किसी भी इसको क्या बोलते हैं आपका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को नहीं तमाचा मार के समझा पाया कि सर प्लेन एक बार उड़ जाएगा, जितना आपका प्रॉफिट हुआ नहीं था कॉस्ट कटिंग से, उससे ज़्यादा लॉस हो जाएगा, कोई नहीं बता पाया। तो तो छोटी कंपनी जो है वो आराम से आउटस्मार्ट कर सकती है बड़ी कंपनी को, कि मतलब आपको ये कैसे हो गया, आराम से हो जाता है, बहुत सारे केस में हो जाता है, मतलब लोग चौंक जाते हैं। और बाय the way आपको समझना पड़ेगा, जैसे आज आप बड़ी कंपनी करो, एक टाइम पे ये एक छोटी कंपनी थी। आईबीएम से बाद में माइक्रोसॉफ्ट आया, माइक्रोसॉफ्ट ट्रिलियंस में आईबीएम को खोजना पड़ेगा आपको कि कहाँ है भाई। समझना बहुत ज़रूरी है कि बड़ी कंपनी जब बड़ी हो जाती कि हम बड़े हैं, तो वो Bureaucracy भी बढ़ जाता है और उसके केस में वो एजिलिटी खोते हैं। जब वो एजिलिटी खोते हैं तो छोटी कंपनीज के पास रास्ता खुलता है। जैसे कि अभी सैमसंग आराम से पूरी दुनिया को टेक ओवर कर सकता था, लेकिन नहीं, उनको लूज मोशन नहीं करना था, आराम से दूसरी मोबाइल कंपनी आ सकती थी, बन जाएगी, हो गया। नथिंग फोन कहाँ से आ गया? इतना सैचुरेटेड मार्केट में जहाँ बड़े बड़े प्लेयर्स टूट के चले गए, एलजी टूट के चला गया, एचटीसी टूट के चला गया, नथिंग फोन अब आया और कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट और अपना नाम बना लिया, अपना सेल्स करने लगा, सेल्स वॉल्यूम बढ़ने लगे। बोले भैया ये कैसे हो गया? वही समझिए कि बड़ी बड़ी कंपनी में एजिलिटी नहीं होती है कि सैमसंग को मैं समझा समझा के थक जाऊंगा, भैया लूज मोशन करना बंद करो, आगे बढ़ जाओगे। नहीं, हम लूज मोशन ही करेंगे। और ये डिसीजन जब तक ऊपर पहुंचेगा कि यहाँ से कोई चिल्ला रहा होगा सर लूज मोशन बंद कीजिए, टक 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 टक, यहाँ जब तक पहुंचेगा तो हो गया सर, हो गया, आपका कंपटीटर आके आपको ले लिया, आप बंद करो दुकान। ये हो चुका है। तो समझना बहुत ज़रूरी है कि आप आराम से कोई भी कंपनी, अगर आप अपने कंपटीटर्स को अच्छे से देख रहे हो और दिख रहा है कि अरे यार इनमें Bureaucracy बहुत ज़्यादा है, आराम से आप टोक्यो ड्रिफ्ट कर सकते हैं। सोचिए कि कैनन कब से कंपनी चल रही है और डिजिटल कैमरा है, डिजिटल सेंसर है, वीडियो कैमरा है, रेड कहाँ से आके उनको धोके चला गया? कैसे हो गया कि आपको मैं बोलूँ कि फ्लैगशिप पिक्चर्स, यानी कि लो बजट पिक्चर नहीं, फ्लैगशिप पिक्चर्स में कितने में आपको, जिसमें ऑस्कर ऑस्कर लेवल की बात हो रही है, उसमें कितने में कैनन कैमरा से शूट हुआ है, खोजने पे भी नहीं मिलेगा। सोनी भले मिल जाएगा आपको, ये कैनन नहीं मिलेगा। रेड कहाँ से आ गया उसमें? वही समझिए, छोटी कंपनी बहुत एजाइल होती है, ये आपका एक बेनिफिट है। कभी ये बात से डरिए मत कि अरे टाटा है, महिंद्रा है, आपको गाड़ी बनाएगा, आप बना सकते हैं, आराम से धो भी सकते हैं उन लोगों को। और जब तक उनको समझ में आएगा अच्छा हमारी धुल रही है, हमारी कटने वाली है, तब तक पाँच छः साल निकल जाएगा, आप मार्केट काफ़ी बड़ा ले सकते हैं। ये एक फ़ायदा है। तो वही समझिए कि Bureaucracy किसी भी जायंट को उड़ा सकता है। अगर जैसे होता है ना कि the agenda for this meeting is to try to figure out why we are having this meeting, मतलब कि अगर ये होता है बड़ी बड़ी कंपनी में होता है कि आराम से जो काम सर ये कर रहे हैं, काम करना, उस पर मीटिंग होगा, डिस्कशन होगा, दिन निकल जाएगा, महीना निकल जाएगा, साल लग जाता है ये लोगों को सिर्फ प्लान बनाने में। और ये मैं देख चुका हूँ, मतलब जो मेरी आखिरी गेमिंग कंपनी जो उड़ गई, बीस साल की कंपनी उड़ गई, सोच लीजिए, ऐसा भी नहीं था कि स्टार्टअप था, बीस साल, दस साल के बाद आप स्टार्टअप नहीं बोल सकते, तो वो बीस साल की तो उड़ गई, हम लोग हुलू हुलू कर रहे थे। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, Bureaucracy बहुत अच्छा मौका देता है, फर्टाइल ग्राउंड देता है छोटे छोटे प्लेयर्स को। इसीलिए सोचिए कि जहाँ पे एच टी सी हाथ धो के चला गया, जहाँ पे आपका एल जी हाथ धो के चला गया, वहाँ पे नथिंग फोन आता बोलता है हम संभाल लेते, कैसे हो गया? लो Bureaucracy. अब मैं एग्जांपल देना चाहूंगा ताकि ये कॉन्टेक्स्ट आपके दिमाग में घुसे कि कभी भी अपने आप को रोकिएगा मत कि मेरे को करना है ना, कर दीजिए। एग्जाम्पल देते Framework का। तो आप सोचो कि सैचुरेटेड मार्केट है लैपटॉप, लैपटॉप का तो अब रिव्यूज भी नहीं होता, कोई लोड नहीं लेता उसके बारे में, वो सैचुरेटेड मतलब हर चीज़ होता है ना, अर्ली एक्साइटमेंट, अर्ली अडाप्टर, फिर मास अडॉप्शन, फिर हो जाता है लैगर्ड, फिर हो जाता है भैया सैचुरेट हो गया, हो गया, अब जितना होना तो हो गया। तो उस मार्केट में ये जनाब जी कहाँ से मिसाइल मार डाले और कहाँ से सक्सेस कर गए कि इसका डिस्कशन हो रहा है, इस पर कंट्रीज में बात हो रही है कि सर ये हमें लैपटॉप चाहिए, ये हमें अपने ऑफिस के लिए चाहिए, ये कैसे हो गया? और अभी ज़्यादा साल भी नहीं हुआ, अभी अर्ली फेज में और इतना स्पीड चल रहे हैं। तो यहाँ पे समझिए कि ये जब भी इस तरह का होता है, लैगर्ड एनवायरनमेंट होता है, तो सब कंपनी के बाद एक दिक्कत आता है कि वो सब एक ही जैसा कचरा बनाने लगते हैं। जैसे कि अभी तक आप कोई भी लैपटॉप इंक्लूडिंग एप्पल नहीं ऐसा ले सकते जिसका वेबकैम लगे कि मतलब अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी का बनाया हुआ है। आपका इतनी सुन मोबाइल का फ्रंट फेसिंग कैमरा, इतना बड़ा वेबकैम मॉड्यूल जो होता है आपके लैपटॉप में, उसको धो देता है। ऐसा क्यों है? वो नहीं सुधार रहे। ये होता है, Bureaucracy होता है। मैं गारंटी देता हूँ उनके अंदर इंजीनियर चिल्ला रहे होंगे, सर अबरी बार तो मॉडल बदल दो, अबरी बार तो रिफ्रेश कर, नहीं, वो पहले जाओ ऊपर तक बात पहुंचाओ, छः सात सौ साल लग जाएगा उसको पहुंचाने में, उसके बाद बोलोगे अरे सर कंपटीटर हमारी कहाँ से ले लिया, तुम तो वेबकैम भी नहीं सुधार रहे थे। ये होता है। तो इन्होंने लैपटॉप बनाया, लैपटॉप में कुछ हुला लाला नहीं किया, बस ये सबका कंप्लेन ले लिया कि भैया आपका कंप्लेन क्या है, वेबकैम कचरा है हम ठीक करते हैं। आपका क्या कंप्लेन है, बैटरी बड़ा जल्दी जल्दी बोल जाता है, फिर आपको पूरा लैपटॉप फेंकना पड़ता है, ठीक कर देते हैं। आपका क्या कंप्लेन है, कीबोर्ड बहुत जल्दी खराब होता है और हल्का हो गया है, उसको हम ठीक कर देते हैं। समझे, सिर्फ कंप्लेन से बना, ये बेनिफिट होता है इसका सैचुरेटेड मार्केट का। आपको पता है कि दूसरे क्या गलत कर रहे हैं। जैसे कि मैं आराम से कोई मतलब अगर सैमसंग जैसा कंपनी है ना, वेंचर कैपिटल सैमसंग का ही प्रोडक्ट खरीदती है, यानी कि सैमसंग का मेमोरी, सैमसंग का display, by the way Apple में भी वही लगता है, आ, वो लेके सैमसंग को ही धो सकते हैं आप। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। इन्होंने बस देखा कि आप बाकी सब क्या गलत कर रहे हैं, उससे हम बेटर बना देते हैं। और यहाँ पे समझिए कि तो वो लोग क्यों नहीं कर रहे, राइट? आपके दिमाग में है ना कि अगर ये इतना अच्छा आइडिया है, ये कर रहे हैं, तो एलजी क्यों नहीं, ये मतलब एलजी क्यों नहीं कर रहा है, एचपी क्यों नहीं कर रहा है, डेल क्यों नहीं कर रहा है? बात है कि वो लोग को प्यार हो गया है प्लान्ड ऑब्सोलेसेंस से, यानी कि उनका पूरा बिजनेस स्ट्रेटजी है कि हम कबाड़ बनाएंगे, ये दो से तीन साल में स्वाहा हो जाएगा, बहुत हुआ तो पाँच में हो जाएगा, फिर से नया खरीदने आओगे। और ये एकदम उसका उल्टा कर दे रहे हैं। इनका कि सर हमारा महंगा लैपटॉप है, लेकिन आप एक बार खरीदोगे, यूज करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे, हम आपको मॉड्यूल्स बेचेंगे। हमको लैपटॉप आप खरीदो अच्छी बात है, लैपटॉप नहीं खरीदते हो कोई बात नहीं है। और इसीलिए लैपटॉप महंगा भी है कि वो रिटर्न जो है, मतलब जितना खर्चा इन्होंने किया रिटर्न तुरंत निकाल लेना चाहते हैं, ताकि वो डिपेंडेंट ना हो जाए कि हमारा कबाड़ अगर खराब, जैसे प्लान्ड ऑब्सोलेशन करते हैं कि खराब नहीं होगा खुद ब खुद तो हमारी बैंड बच जाएगी, वैसा नहीं है सर। वो मार्जिन कर रही है, मार्जिन वो आपको सीधा दे, देखो सर महंगा चीज़ है। जैसे ये वही समझिए आपका एग्जैक्ट सेम चीज़ होता है इंक टैंक प्रिंटर और कार्ट्रिज में। कार्ट्रिज बहुत सस्ता होता है प्रिंटर, लेकिन एक बार खरीद लो फिर बाद में आप रोते रहोगे भैया इंक में ही हम लूट रहे हैं। तो ये एकदम उल्टा चल रहा है। तो ये जो प्लान्ड ऑब्सोलेशन से प्रॉफिट आता है, फिक्स है कि सब लोग खरीदेंगे मोबाइल, जैसे आराम से मेरे भैया ये शायद तीसरा या चौथा लैपटॉप पे पहुंच गया है, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। जो लोग लैपटॉप यूज़ करते हैं वो खपत होता है लैपटॉप, ये एकदम उल्टा कर दिया। तो कोई भी कंपनी जब तक इनको सीरियसली लेंगे, जब तक इनको मतलब अच्छा ये करना पड़ेगा, अच्छा कल कोई ईयू का रेगुलेशन आएगा ई वेस्ट के मामले में, ये सब जब तक वो समझेंगे तब तक तो ये बहुत बड़ा ढप्पा मार जाएंगे। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि जायंट को तो दो साल लग जाएगा, अच्छा ये कुछ करना चाहिए क्या। अठारह महीना में इन्होंने स्टार्ट टू लेके फर्स्ट प्रोडक्ट ले आए, टेक इट एंड गो. मैं क्लियर कर दूँ, परफेक्ट नहीं है, लेकिन सोचिए कि किस मार्केट में ये उतरे हैं और कहाँ पे ये टिक रहे हैं। आप जानते हो इस कंपनी के बारे में, आप देख रहे हो, लोग पूछते हैं कि भैया इंडिया में कब आने वाला है, तो ऐसा कैसे हो गया? वही है, बड़ी कंपनी को आप आराम से ये कर सकते हो सैचुरेटेड मार्केट में, आराम से आप देख सकते हो कि बाकी सारी मोबाइल कंपनी क्या गलत कर रही है, सबका रिव्यू का बैड रिव्यूज उठा लो और उसको उल्टा करके आप आराम से धो सकते हो। तो वही नथिंग फोन वही कर रहा है। नथिंग फोन का क्या पूरा सेलिंग पॉइंट है कि बाकी सारे फोन ब्लैंड हो गए, ब्लै हो गया है, वो ब्लैंड को एकदम हटा के, इसीलिए डिज़ाइन पे मेहनत की, ज़्यादा चीज़ पे मेहनत नहीं की, डिज़ाइन पे मेहनत की कि भैया एटलीस्ट काला ईंटा ना लगे, समझना बहुत जरूरी है। और मैंने इनका बहुत अच्छा, बहुत डिटेल बिजनेस के साइड से नीचे दे दिया है, प्लीज़ देख लीजिएगा, बहुत चीज़ आपको सीखने को मिलेगा कंपनी के बारे में। ये हुआ Framework.
फिर दूसरा मेरा पर्सनल फेवरेट Edison Motors, ठीक है। तो Edison Motors क्या है, ठीक है, वो एक कंपनी है, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं, आप भी बना सकते हो, मैं भी बना सकता हूँ। लेकिन यहाँ पे डूड लोग हैं, मतलब ये एक घर के पीछे टेंट है, मतलब आप देख सकते हो टेंट है, टेंट में डूड ने, मतलब डूड और उनके दोस्त डूड्स ने मिलकर ट्रक बना दिया। हो गया sir, take it and go, ये ट्रक बन गया, रोड पे आ गया, इसको गवर्नमेंट अप्रूवल मिल गया, मतलब गवर्नमेंट का जो पूरा सेफ्टी चेक्स होते हैं और जो मतलब विन नंबर डालने के लिए आपको जो करना पड़ता है रेगुलेशंस के लिए, हो गया, take it and go, done sir. तो महाराज ऐसा कैसे हो गया कि दो साल में ये ऐसा कर कैसे दिए, जब तक इलॉन मस्क का प्रॉमिस भी इतना तेज नहीं होता है। अब to be fair Elon Musk अब उड़ने ज्यादा लगा है, मतलब पहले तो दो तीन साल बोलता था, अब तो बोलता है हम छह महीने में दे देंगे। वो एक्सपेक्ट कर रहा है कि टिकटॉक जनरेशन का मेमोरी मेरे से भी ज्यादा खराब है, मतलब कि पहले तो 2017 में सेल्फ ड्राइविंग ट्रक्स, हुला ला ला ला, ट्रक्स तो अभी तक आपका नहीं आया, ऐसा सेल्फ ड्राइविंग तो छोड़ ही दो। तो लॉजिक वही है कि इलॉन मस्क भी इतना स्पीड से प्रॉमिस नहीं किया जितना में इन्होंने फिजिकल चीज बना दी है, टेक it and go, जिसको अब रोड टेस्टिंग कर रहे हैं, इतना तेजी से डूड्स कैसे कर लिया। बात वही समझिए कि और बहुत सारी और कंपनी भी है, टाटा टाटा ले लो, किसी को ले लो, वॉल्वो ले लो, ये सबको क्यों नहीं हो पा रहा है, वो सब भी आर एन डी में ही क्यों अटके हुए हैं कि मतलब जिस लेवल पे ये पहुंच गया दो साल में, आप तो सोचोगे टाटा उटा लोग को तो छह सात महीना में हो जाना चाहिए था। यहीं पे आ रहे हैं कि ये कचरा नहीं बना रहे हैं, बहुत सारी कंपनी अब सिर्फ कचरा बना, इलेक्ट्रिक में खासतौर पे आपका जो कंबस्शन गाड़ी है, चाहे वो डीजल हो, पेट्रोल हो, एलपीजी हो, कुछ भी हो, सीएनजी हो, वो सब एक्चुअली थोड़ा ऐसा है जैसे आप किसी के पास ले जा सकते हो रिपेयर करने के लिए। बैटरी वाले में ना कंपनी बहुत मेहनत कर रही है ना कि ये हुलुलुलु है, इसको अगर आप टच कर दिए ना ये फूट जाएगा, तो इसको आप कहीं और नहीं ला, सर्विसिंग इसकी सिर्फ वही हमारे पास होना चाहिए, वो उस पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। इनका एकदम उल्टा, सर क्या क्या है नौटंकी क्या है इसमें, 400 वोल्ट आप बोल रहे हो, तो ऐसा तो नहीं है ना कि लोग सोलर में नहीं काम करते, सोलर 1500 वोल्ट डीसी जाता है भैया, ये बच्चों का खेलने का चीज लगेगा, लोग सोलर पे काम करते हैं ना, आप सर्टिफिकेशन लेते हो उसको करते हो, आप मैजिक नहीं बोलते ये मैजिक है। महाराज आप जाइए ना अहमदाबाद में मेट्रो में जाइए ना महाराज, वो 3000 वोल्ट डीसी पे है, 3000 1500 उतना वोल्ट डीसी पे, बहुत सारा मेट्रो है जो आपका 750 वोल्ट डीसी पे चलता है, 1500 वोल्ट डीसी पे चलता है, 3000 वोल्ट डीसी पे चलता है। कौन सा बड़ी बात हो गई, लोग उसके लिए ट्रेन होते हैं, काम करते हैं, तो क्यों आप ऐसा करो ये मैजिक हुलुलुलु है, ये हुलुलुलु करेंगे तो झुलुलु हो जाएगा, तो फूट जाएगा। नहीं, नहीं होगा वैसा कुछ। और बाय the way battery भी ये लोग लॉजिकल यूज करें, लिथियम आयन नहीं है, लिथियम पॉलीमर है, ये सॉरी लिथियम आयरन फॉस्फेट है, तो लिथियम आयरन फॉस्फेट जल्दी बूम नहीं होता है। तो वही समझिए कि ये काम करने पे ध्यान दिया, और इनका पूरा डॉक्यूमेंट किया हुआ है यूट्यूब पे, आप पूरा देख सकते हो कौन जनरेटर ले रहे हैं, मतलब कंबस्शन जनरेटर और आपका कौन सा वो मोटर जनरेटर यूनिट ले रहे हैं, सब दिखा रहे हैं आपको एक एक चीज़ की क्या कर रहे हैं। और एक बार भी लगा इसमें टाइम तो इनको लग ही नहीं रहा, और इनका टाइम जो लगा जिस चीज़ में वो था एक्सेल, उनको कस्टम ऑर्डर करना पड़ा और वो ऑर्डर में टाइम लगा, नहीं तो ये कब का बन जाता। तो वही समझिए कि कचरा नहीं कर रहे हैं इनको, सर हमें ट्रक चाहिए, ट्रक कितना जल्दी बना सकते हो, बना लिया। जैसे कि बाकी सब कंपनी एक काम करो ना, कर्व ग्लास दे दो, ट्रक्स में आजकल कर्व ग्लास आ रहे हैं, कर्व दे दो, क्यों? ताकि हम कस्टमर की ले लें। तो बोले कर्व ग्लास से क्या देगा, वो हल्ला कर देंगे कि एरोडायनेमिक्स, आप बुर्क रहोगे तो आप सुन भी लोगे कि एरोडायनेमिक्स पे फर्क पड़ता है। भैया वो ट्रक है, ट्रक के पीछे जो चीज़ रखा है वो एरोडायनेमिक्स की वाट ले ले रहा है। आप एटलीस्ट एक रोबस्ट फ्लैट प्लेन ग्लास अगर आप देते हो वो कोई भी काट सकता है, कोई भी कंपनी उसको आपको, अच्छा सर आपका ग्लास टूटा है, काटे, टिकट एंड गो। ये होता है, ये कंपनीज करती थी पिछले 100 साल से ऐसा हो रहा था, लेकिन अभी कंपनियों के अरे उससे तो लोग, लोग का मतलब लॉस नहीं हो रहा है, हम लोगों की लें कैसे, तो एक काम करो कर्व ग्लास दे दो। अभी आप इंडिया में देखते होंगे बुलडोजर सब में, मतलब भैया क्रेन है, एक्सकेवेटर सब में फ्लैट ग्लास की जगह कर्व ग्लास आ रहा है। कितना तेज बुलडोजर चलता है जिसको एरोडायनेमिक्स की जरूरत हो गई है। तो समझना बहुत जरूरी है कि कचरा आपको दिखेगा, मैंने पूरा डिटेल वीडियो भी बनाया हुआ है और इनका आप देख सकते हो एक एक चीज क्लियर हो जाता है कि भैया कंपनी जानबूझ के हम पब्लिक की ले लेंगे, और एक होता है कि सर ये ट्रक बना रहे टेक it and go, काम खत्म सर। तो लॉजिक वही है कि जितना टाइम में बाकी सारी कंपनी हम ना ऐसे इसको लॉक कर देते हैं, मतलब आप कभी देखिए tear downs, auto viewer, auto viewer करके एक चैनल है यूट्यूब चैनल, बहुत मुश्किल है मैं नाम बार बार भूल जाता हूँ, वो ईवी का टेयर डाउन करते हैं, वो जबरदस्ती का चीज इसके अंदर करके उसके उधर, इनका क्या पीछे सर कैबिनेट है, कैबिनेट खोलो निकालो चलो, बोले ऐसा कहाँ होता है, सारे ट्रेन में वैसा ही होता है, कैबिनेट है खोलो सामान दिख गया काम खत्म, टिकट एंड गो। तो जितना टाइम में बाकी लोग हुलू लुलू झींगा लाला हरसई दीर्घई करेंगे, ये बना दिया टिकट एंड गो। और ये बोल रहे ना डूड्स है सर, टेंट में बन गया गाड़ी, तो बाकी सब लोग क्या कर सकते हैं। तो वही समझना बहुत ज़रूरी है कि ये बात सही है, कैपिटलिज्म में अगर गवर्नमेंट ठीक से काम कर रही है तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, नहीं कर रही है तो थोड़ा बैंड बजता है, लेकिन उसके बावजूद भी बड़ी कंपनी में Bureaucracy होता है, यानी कल को अगर कोई समझदार आदमी आ गया आराम से, वो टाटा हो चाहे वॉल्वो हो कुछ, सर आप लोग हुलू लुलू कर दो, हम ये आज take it and go. By the way Tesla भी वही था एक टाइम पे कि बाकी सब हुलू लुलू इलेक्ट्रिक पे कर रहे थे, हम सर लैपटॉप का ही बैटरी लेंगे, बस उसको 1800 लगा देंगे और उसके बाद हाई वोल्टेज कर देंगे, टर्क देंगे। तो करने वाले बात समझना बहुत ज़रूरी है कि Bureaucracy जहाँ आती है वहाँ आप गोल गोल घूमते हैं, वहाँ पे कोई भी यंग स्टार्टअप आपकी ले सकता है। ये दो मेरा एक, एक बहुत फेवरेट एग्जाम्पल है, इसीलिए मैंने आपके साथ शेयर किया। इसीलिए कभी अपने आप को डीमोटिवेट मत कीजिएगा। आप करना चाहते हैं, अच्छा चांसेस है कि आप कर सकते हैं, बहुत अच्छा चांस। और अगर आपको सही में कुछ हिट कर गए कोई जगह पे, कोई नीश आप पकड़ लिए और सैचुरेटेड मार्केट में बोल रहे हैं, आपको सिर्फ ये करना है कि अच्छा सबका क्या कंप्लेन है, अगर सब कंप्लेन में एक ये मिल जाता है आपको, क्या बोलते हैं, कॉमन डिनोमिनेटर मिल जाता है, तब तो आप ले सकते हैं, सिर्फ उसी बात को सुधार के। तो ये था Edison Motors. तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन, कैसे कैपिटलिज्म का LATE Stage Capitalism में कैसे आ, उसको साफ किया जा सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने में, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दें, दोस्तों शेयर कर दें, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चला कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।